तो दोस्तों स्वालत है आप सभीका ओलाइंग डाफ़स्ट यूटूब चनल पर इस वीडियो में हम बात करेंगे UPTET की बेस्ट बुक्स के बारे में हलबा UPTET तो करवाया जाता है लेकिन जादा तर जब रेजल्ट आता है तो 10 से 11 या 15 परसेंट अब्रती UPTET क्वालिफाई कर पाते हैं बागी अब्रती नहीं कर पाते लेकिन इस बार अगर आपने UPTET क्वालिफाई कर लिया तो वो आपका आज ही बन माने होगा क्योंकि पैटर्न के अंदर भी बदलाब हो गया है जैसे जैसे UPTET आगे बढ़ रहा है उतना ही टफ होता जा रहा है नए दर पैटर्न पर आधाईत कोशन आ रहा है तो ऐसे में हमें कौन सी बुक पढ़नी चाहिए कितनी बुक पढ़नी चाहिए क्या ज्यादा बुक पढ़ने से हमारे सेलेक्शन होगा या फिर सबसे अच्छी बुक पढ़ने से सेलेक्शन होगा साही चीज़ें इस वीडियो में आप सभी को बताई जाएंगे कि आप कौन सी बुक से से पढ़ते हैं और उसी के आधार पर पाइच्छा देने चले जाते हैं लेकिन जब प्रेक्टिस से कोश्चन नहीं बसते तो हमारी लिए समस्या हो जाती है इसलिए हमें सिर्फ कॉंसेप्ट पढ़ना चाहिए अगर हमारा कॉंसेप्ट के लिए है तो कोश्चन हमें कहीं से पूछ ले बड़ी आसानी से आप आंसर भी दे देंगे तो ज्यादा इंतजाम ना करवाते हुए मैं आपको बढ़ना है और इस बार आपको यूपी टीट क्वालिफाई करना है तो ऐसे में आपको बही बढ़ना है जो आपके पेपर में आए तो पेपर में आने के लिए आप सीज़ा प्रेक्टिस से कवर करेंगे तो दिक्कते होंगी इसलिए आप सुभी पहले गाइड से पढ़ें जैसा कि आप देख पाएं यूपी टीटी दोजा एकीस के लिए बैस्ट गाइड आपके सामने है जिसमें आपके सब्जेक्ट वाइस जो कोश्चन है वो रख पाएंगे साथ ही आप सभी को हरे कोश्चन का डिटेल में पीछे सॉल्यूशन भी देखने के लिए मिलेगा उत्तर माला के साथ-साथ ब्याक्यात्मक उत्तर भी दिए गए हैं जिससे कि आप सभी बड़ी आसानी से पढ़ पाएं तो जैसा कि आप सभी यहां पर पाएंगे तो आप कभी भूलेंगे नहीं कि मानब विकार्स प्रारम होता है और जीबन परियंत चलता है तो ऐसे में आप सभी को यहां पर याद करने में आसानी होगी कुछ ऐसा ही बुक के अंदर आपको आगे भी देखने के लिए मिलेगा सभी कोशन का डेटेल में स्व अब जैट के तो इन सभी बुक्स को आप सभी पर्चेस कर सकते हैं इन सब का मैंने लिंक आपको वीडियो की डिस्क्रिप्शन में दे दिया है चैप्टर वाइस आपको पूरी गाइड देखने के लिए मिलेगी अगर आप इस गाइड को स्वाइड कर लेते हैं तो उसके पाद आपको कुछ भी पढ़ने की आप शक्ता बिल्कुल नहीं पढ़ने वाली है क्योंकि इसमें सब कुछ आप सभी को भर भर के दिया हुआ है आपके पैटर्न और आपके एक्जाम के अकॉर्डिंग जिसके में आपको किसी प्रकार की कोई भी थियोरी पढ़ने की आप शक्ता नहीं पढ़ने वाली है क्योंकि अभी आपके पास काफी अच्छा समय भी है और अपनी प्रपेशन भी आप अच्छी कर सकते हैं तो इस गाइड को तो आप सभी परचेस करी सकते हैं साथ में इसके पीछे कोशन भी दिये गए हैं जिसके तुरू आप सभी यहां प प्रपेशन को परपेर कर लें यहां पर भी आपको सेव रही देखने के लिए मिलेगा कोशन के पीछे two देखने के लिए अंसà दोuchen के आपको अंदर दिया हुआ है जैसा कि आप विश्कीन पर देख पाएं सभी सब्जेक्ट वाइज आप सभी यहां से ले सकते हैं इन सभी बुक को आप ओफ-लाइन मार्केट से भी ले सकते हैं किसी भी book seller के पास जाकर सभी के पास आपको ये books available होंगी सभी subject में तो जाएए अभी purchase करिए